आज हम करेंगे एक ऐसा आसन जो की पेट और कमर की चर्वी को खत्म करने में काफी जादा कारगर माना जादा है और नाम है इसका चक्की चन्नासन तो आईए जानते हैं कैसे करते हैं ये आसन इस आसन को करने के लिए सबसे पहले टांगों को सीधा करके बैठें हाथ जांगों पर रहेंगे उपरी शरीर को सीधा कर लें बाजूं को आगे फैलाएं और उंगलियों को एक दूसरे से चकर लें अब शरीर के उपरी भाग और सीधी बाजूं से समतल गोल-गोल चक्र करें रेचक करते हुए सामने की दिशा में बड़ा अर्ध चक्र बनाएं ऐसा करते समय कूलों से आगे की ओर चुके रहेंगे पीठ यथा संभव सीधी रहनी चाहिए और नजर हमेशा हाथों की ओर रहनी चाहिए अब पूरक करते हुए पीठ तक अर्ध चक्र जारी रखें इसमें यथा संभव आराम दायक सिती में शरीर पीछे की ओर जुका रहेगा बाजू आगे पहले रहेंगे और नजर हाथों पर होगी चक्र लगाते हुए शारीरिक हिलना डुलना बाएं से दाएं दसबार और दाएं से बाएं दसबार करें इसके बाद वापिस प्रारम विख सिती में लौटाएं ये था चक्की चलनासन बात करें अगर इस आसन से होने वाले फायदों की तो ये आसन कूलों को लचीला और पेट की मासपेशियों को सचक्त बनाता है ये नितंबों की मासपेशियों को मालिश करता है ये मणिपूर चक्र को परिचा लेता और सक्रे करता है पर इस आसन का अभ्यास करने से पहले इस बात का खयाल जरूर रखें कि अगर आपको पेट में किसी भी तरह की तकलीफ वैसे में ये आसन बिलकुल भी ना करें तो ये था वो आसन जो आपके कमर की आपके नितंबों की चरबी को कम करता है पेट को सपाट करता है और पेरों की मासपीशियों को सशक्त बनाता है